अस्सलाम कैसे हो? उम्मीद है कि अल्लाह की दुआ से आप लोग अच्छे ही होंगे। आज यहाँ पे बनाएंगे चाट का recipe, katori chaat बिना फ्राई किए हेल्दी वाला कटोरी कटोरा बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए क्या करेंगे, पहले लेंगे एक कप चावल का आटा, उसमें डाल लेंगे दो चम्मच बेसन। बेसन डालने पर क्या होता है, बाइंडिंग में काम आता है। उसका ऊपर डाल लेंगे थोड़ा सा चाट मसाला चटपटा के लिए, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, इस तरह से डालकर एक पानी डालते हुए इसका एक थिक सा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। अच्छे से लॉन्ग स्प्रे होने तक इसका एक बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। उसके बाद इसे रेस्ट पर रख लेंगे थोड़े समय के लिए। उसके बाद आपके पास कोई भी पॉलीथीन हो या कोन हो, आप इसे तैयार कर सकते हैं। मैं हमने यहाँ पर तेल का पॉलीथीन लिए हैं लिए हैं। अब इसे इसका अंदर में डाल लेंगे बैटर को। इस तरह का रिबन कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। इसका अंदर में डाल लेंगे। इसे क्या करें, ऊपर से रबड़ बांध कर इसे छोटा सा एक कट कर लेंगे। फ्राई पैन पर इस तरह से थोड़ा सा ग्रीस कर लेते हैं। उसका ऊपर इस तरह का डाल लेंगे, कटोरा का शेप देते हुए इसी तरह से डालकर तैयार करेंगे हमारा कटोरा। तो ये थोड़ा सा थोड़े समय सिक जाने के बाद ये अपने आप घूमने लगता है, कटोरा बन के तैयार है। आप चाहे तो इस कढ़ाई में भी बना सकते हैं कटोरा, थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन आप चाहे तो बना सकते हैं। इस तरह से थोड़े से ज़्यादा करके बना लेंगे और रख लेंगे। देख लग रहा है ना देखने में ये कटोरा बहुत ही क्रिस्पी। इसका फीलिंग के लिए तैयार कर लेते हैं। कटा हुआ उबला आलू, थोड़ा सा काला चना, मटर, सफ़ेद मटर, और इसमें डाल लेंगे कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, चाट मसाला, काला नमक, थोड़ा सा सादा नमक भी डालेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरी चटनी, उस दही डाल लेंगे मीठी वाली, खजूर और इमली की चटनी भी डाल लेंगे और इसे ऊपर से थोड़ा सा डाल लेंगे नींबू का जूस चटपटा के लिए। इस तरह से इसका अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करके ये लग रहा है ना मार्केट जैसा, मुंह देखने में तो मुंह में आ जाता है पानी। इसका अंदर फिलिंग डाल लेंगे, ऊपर से थोड़ा सा चटनी भी डाल लेते हैं। मैं इसका ऊपर में नमकीन तोड़ कर डालूंगी, आप चाहें तो इसका ऊपर में सेव भी डाल सकते हैं। इस तरह से आप घर पर आसानी से बनाएं, बारिश का मौसम में खाए पिए एंजॉय करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। मिलती हूँ और कोई नई recipe के साथ में। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।